यह दोनों जो आप लाइन देख रहे हो यह IBD और CBD टैंक की लाइन है यह एक drain line की circuit है इसे यहाँ पर रखा गया है और बाकी को दूसरी साइड रखा गया है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा drain line का circuit यहाँ पर रखा गया है यह पहले वाले से थोड़ा बड़ा है इसमें तीन control valve लगे हुए है यह जो आप ट्यूब देख रहे हो यह भी drain line की ट्यूब है इसमें भी valve लगे हुए है यह सामने की तरफ यह सबसे बड़ी line है यह भी drain line है यहाँ से लेके वो सामने की तरफ एक ही बार में कट करके हम लोगों ने इसे रिमूव कर दिया है इसमें भी एक valve लगा हुआ है और यह सामने की तरफ दो drain line की tubes यह सबसे बड़ी है यहाँ एक valve लगा हुआ है तहने यहाँ से शुरूब होकर वो सामने की तरफ दोनों में valve लगे हुए हैं दोनों में insulation भी लगा हुआ है उपर से के लेटिंग शीट भी लगी हुई है यह हम लोगों ने रिमूब करके इसे यहां पर रखा है और देन उसके बाद जब काम हमारा फिनिश हो जाएगा तो उसके बाद आज इस वापिस से इसे कनेक्ट कर देना है यह सारे ड्रेन लाइन की ट्यूब्स हैं जिसमें होट वाटर फ्लो होता है यह दोनों जो आप लाइन देख रहे हो यह आई बीडी और सीबीडी टैंक की लाइन है यह दोनों आप जो ड्रेन लाइन की ट्यूब्स देख रहे हो यह दोनों आई बीडी टैंक से कनेक्ट होती है फस्त यह एक है और सेकेंड यह सामने की तरफ जो आप दे झाल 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 झाल